Hello students, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Navodayan Chemistry Classes में। मेरा नाम है अंश सक्सेना। सब बच्चों सबको पता है कि हम लोग Coordination Compound के बारे में स्टडी कर रहे थे और पिछले लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के बारे में, जिसकी मदद से हम लोगों ने जानने की कोशिश की थी कि वो थ्योरी जो है वो हमको कैसे एक्सप्लेन कर सकती है कि कोई भी Coordination Compound जो होता है उसका फॉर्मेशन किस प्रकार से होता है, उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है और काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो थी वो हमने वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की मदद से जानने की कोशिश की थी। ठीक है, तो हम लोग उसी सीरीज में आगे, आज आगे बढ़ने वाले हैं और एक नई थ्योरी के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है CRYSTAL FIELD THEORY। ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरी है, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस अगर आप, अ, कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो इसकी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी थोड़ा कम रहता है क्योंकि इसका स्कोप जो है वो उससे थोड़ा सा कम है यहाँ पर। ठीक है, लेकिन आपके सिलेबस में है तो आपको इसको भी पढ़ना पड़ेगा। तो चलिए बिना देर के आज की वीडियो को शुरू करते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं CRYSTAL FIELD THEORY के बारे में। ठीक है, तो स्टूडेंट्स वीडियो को शुरू करने से पहले चलिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नॉलेज जो हुआ करता है CRYSTAL FIELD THEORY के बारे में है, कुछ बेसिक पॉइंट्स जो हुआ करते हैं वो हम लोग उनको जानने की कोशिश करते हैं और वन बाय उनको स्टडी कर लेते हैं ताकि हमको इसको पढ़ना थोड़ा सा ईजी रहेगा इसमें। ठीक है, तो देखिए इसमें पहला पॉइंट इसमें यही, यही रहा करता है कि आपने हमने आपको बता भी दिया है कि थ्योरी जो है क्या एक्सप्लेन किया करती है कि Coordination Compound जो हुआ करते हैं उनमें bonding किस प्रकार से होती है, उनका फॉर्मेशन कैसे हुआ करता है और उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या क्या हुआ करती हैं। ठीक है, तो बेसिक सी बात है। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं यहाँ पर है। तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या हुआ करता है कि जो मेटल और ligand का बॉन्ड जो हुआ करता है वो प्योरली आयनिक होता है। अब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है, क्योंकि आपको याद होगा कि हमने आपको पिछले वाले लेक्चर में बताया था, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी हमने आपको पढ़ाई थी कि उस थ्योरी के अकॉर्डिंग जो मेटल और ligand का बॉन्ड जो हुआ करता था वो प्योरली कोवेलेंट हुआ करता था। ठीक है, लेकिन इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है कि मेटल और ligand का बॉन्ड कैसा है, प्योरली आयनिक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो आने वाले इलेक्ट्रॉन्स हुआ करते हैं ligand से उनका ट्रांसफर हुआ करता है और जहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर होता है, फिर इलेक्ट्रॉन पे का ट्रांसफर होता है, वो वाला बॉन्ड कैसे कहलाएगा, आयनिक कहलाएगा। समझ में आ रही आपको बात? तो ये बहुत ही मेजर डिफरेंस बन जाता है कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या होता है कि वो थ्योरी एज्यूम करती है कि जो, अ, मेटल और ligand का बॉन्ड जो हुआ करता है वो प्योरली, अ, कोवेलेंट होता है, लेकिन इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है, बॉन्ड कैसा हुआ करता है, प्योरली आयनिक। फिर अगर नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग जितने भी लिगेंड्स जो हुआ करते हैं वो कोई भी चार्ज पार्टिकल्स उनको तरह से उनको सपोज किया जाएगा, उनको चार्ज पार्टिकल माना जाएगा जिनका साइज काफ़ी छोटा है, फिर आप ऐसा बोल सकते हैं वो कि पॉइंट साइज चार्ज पार्टिकल हुआ करते हैं। पॉइंट साइज कहना जरूरी क्यों है, आपने फिजिक्स वगैरह में पढ़ा होगा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के बारे में, तो उसमें बताया जाता है कि हम लोग उसमें एज्यूम करके चलते हैं कि जो हमारा चार्ज जो है वो पॉइंट साइज है। क्यों? क्योंकि अगर देखिए जितना ज़्यादा वॉल्यूम छोटा होगा चार्ज उतना ज़्यादा होगा, हाई कंसनट्रेशन होने की वजह से वो उस पॉइंट की जो फील्ड स्ट्रेंथ जो हुआ करेगी वो ज़्यादा रहा करेगी। समझ में आ रही आपको बात है? तो इसी प्रकार से यहाँ पर ligand जो है उनका साइज जो है वो काफ़ी छोटा एज्यूम इसलिए किया जाता है ताकि उनके द्वारा जो वहाँ पे उसमें जो भी, अ, वहाँ पे, अ, उसमें, अ, स्प्लिटिंग कॉज की जाएगी, जो भी इनका इफेक्ट जो होगा वो थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा उसमें। समझ में आई आपको बात है, ठीक है। इसके बाद अगर मान लीजिए अगले, अगले पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं तो देखिए बहुत ही बेसिक पॉइंट है, बेसिक है लेकिन इंपॉर्टेंट भी काफ़ी है। उसमें यह बताया गया है कि मतलब कि अगर मान लीजिए बात कर लेते हैं हम लोग ग्राउंड स्टेट के बारे में, तो मेटल जो हुआ करता है, मेटल में जाहिर सी बात डी ऑर्बिटल प्रेजेंट हुआ करता है, वैकेंट डी ऑर्बिटल प्रेजेंट हुआ करते हैं, तो वो सब आपस में कैसे रहा करेंगे, डी जनरेटेड रहा करेंगे। अब यहाँ पर देखिए डी जनरेटेड मतलब क्या हुआ करता है आपको पता होगा इसके बारे में, नहीं पता सुन लीजिए कि देखिए डी जनरेटेड मतलब यह हुआ करता है वो ऑर्बिटल्स, ऐसे ऑर्बिटल्स जिनकी एनर्जी आपस में सिमिलर हुआ करती है, फिर कह सकते हैं एग्जैक्टली सेम हुआ करती है। समझ में आ रही है आपको बात है। अब देखिए अगर मान लीजिए बात कर लेते हैं डी ऑर्बिटल्स के बारे में, डी ऑर्बिटल आप जानते हैं कितने हुआ करते हैं, पाँच हुआ करते हैं, हमने आपको उनका नाम भी बता रखे हैं पहले हैं। तो उनमें पहला नाम ये हुआ करता है D X, D X Y, अगला हुआ करता है उसमें है डी वाई जेड, तीसरा हुआ करता है डी जेड एक्स, और ये चौथा वाला जो होता है उसे कहते हैं D X square minus Y square, और लास्ट जो होता है उसे बोला करते हैं डी जेड स्क्वायर। तो ये पांच ऑर्बिटल्स जो हुआ करते हैं इनकी एनर्जी आपस में एग्जैक्टली सिमिलर रहा करेगी। समझ में की बात है। हम लोग कब की बात कर रहे हैं, हम लोग ग्राउंड स्टेट ऑफ मेटल के बारे में बात कर रहे हैं। अगर मान लिया कोई भी मेटल जो है वो अपने ग्राउंड स्टेट में है तो उसके जितने भी डी ऑर्बिटल्स जो होंगे उनकी एनर्जी आपस में बराबर रहा करेगी, सेम रहा करेगी, और ऐसे ऑर्बिटल्स को क्या कहा जाएगा, इसमें डिजनरेट ऑर्बिटल्स बोला जाएगा। समझ में की बात है। ये तो बात है ग्राउंड स्टेट की है, लेकिन जैसे ही इनको ligand अप्रोच करेगा तो इसमें क्या होगा, जाहिर सी बात है, आप सपोज कर लीजिए, आप मान लीजिए ये हमारा डी ऑर्बिटल जो बना हुआ है इसमें कुछ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, कर लीजिए ये इसके कॉन्फ़िगरेशन, मान लीजिए तीन इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और इसको बाहर से कोई ligand अप्रोच कर रहा है, और आप जानते हैं मैंने आपको बता रखा है ligand क्या हुआ करते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेटर हुआ करते हैं। आप लेट कर लीजिए मान लीजिए एक्स है, इसके पास क्या होगा, इलेक्ट्रॉन पेयर होंगे जा करके। अब मान लीजिए जैसे ही इसने आप इसको अटैक करना शुरू किया तो देखिए क्या एक्स के पास भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, और यहाँ पर डी ऑर्बिटल्स में भी इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में क्या हुआ करेगा, रिपल्शन हुआ करेगा। और अब जानते हैं कि जहाँ पर भी कोई ना कोई फोर्स लगता है और स्पेशली जहाँ पर रिपल्शन लगा करता है वहाँ पर कोई ना कोई एनर्जी में चेंज जरूर आया करता है। सर मेरी आपको बात है। तो इस वजह से क्या होगा, जैसे ही कोई ना कोई ligand अटैक करेगा हमारे मेटल एटम को, उसमें क्या होगा, उसके डी ऑर्बिटल्स आपस में डीजनरेटेड नहीं रह जाएंगे और इसको बोला जाता है डीजनरेटेड ऑर्बिटल्स का ब्रेक हो जाना। समझ में आपको बात है। हमने क्या बताया आपको, अगर मान लीजिए ग्राउंड स्टेट के बारे में बात कर लेते हैं तो जो ऑर्बिटल्स हुआ करें, डी ऑर्बिटल्स हुआ करेंगे, उनकी एनर्जी आपस में एग्जैक्टली सेम रहा करेगी, लेकिन जैसे ही उनको कोई भी ligand अटैक करेगा उस अटैक की वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन पेयर इलेक्ट्रॉन में उसमें रिपल्शन हुआ करेगा और उस, उस रिपल्शन की वजह से जो ऑर्बिटल्स की एनर्जी जो है उसमें कोई ना कोई चेंज आ जाएगा और उसमें चेंज होने की वजह से डीजनरेसी ब्रेक हो जाएगी। समझ में आपको बात है। अच्छा, बात कर लेते हैं लास्ट पॉइंट के बारे में। देखिए हमने आपको बता दिया भाई, थोड़ा सा पॉइंट इसका और थोड़ा डिटेल बता दिया गया है। जैसे जैसे डीजनरेसी ब्रेक होती चली जाएगी तो उन जो हमारे पास पांच डी ऑर्बिटल्स जो हुआ करते हैं उनमें से कुछ की एनर्जी बढ़ जाएगी और कुछ की एनर्जी क्या हो जाएगी, उसमें लो हो जाएगी। समझ में आपको बात है। मतलब हमने क्या बताया, जैसे मान लीजिए अब जितने पांच ऑर्बिटल्स हुआ करते हैं, जैसे उनको ligand अप्रोच करेगा उनका ओरिएंटेशन किस प्रकार से है, वो किस तरह से उसको अप्रोच कर रहे हैं, किस तरह उन पर अटैक हो रहा है करके है, उस वजह से जो ऑर्बिटल्स हुआ करेंगे उनमें जिसमें ज़्यादा रिपल्शन लगेगा उसकी एनर्जी हाई हो जाएगी, जिसमें रिपल्शन कम लगेगा उसकी एनर्जी कंपेरेटिवली थोड़ी सी उसमें लो रहेगी। समझने की बात है। तो ये कुछ बेसिक हमने आपको पॉइंट्स बता दिए, थोड़े से इंपॉर्टेंट हुआ करते हैं, इनको जानना जरूरी है। अब बिना देर किए चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। और स्टूडेंट्स हम लोग को इस जो हमारी ये वाली थ्योरी हुआ करती है इसमें हम लोग को दो टाइप के कॉम्प्लेक्स स्टडी करना है। पहला है ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस और दूसरा है टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस। तो आज के लेक्चर में हम लोग कवर करने वाले ऑक्टाहेड्रल के बारे में और नेक्स्ट लेक्चर जो हमारा होगा उसमें हम लोग टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सो बच्चों चलिए हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के बारे में कि उनके फॉर्मेशन को CRYSTAL FIELD THEORY के हिसाब से किस प्रकार एक्सप्लेन किया जा सकता है। अब देखिए आपको यहाँ पे हेडिंग भी दिख रही होगी, हमने क्या लिखा है यहाँ पर, splitting of d orbitals in octahedral crystal field. अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, स्प्लिटिंग ऑफ डी ऑर्बिटल्स, ठीक है। ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि डी ऑर्बिटल्स जो हुआ करते हैं वो स्प्लिट, हमने आपको बताया था कि जैसे ligand अप्रोच करेंगे उसको तो रिपल्सन होने की वजह से क्या होगा, कुछ लिगेंड्स की उसमें नहीं, कुछ ऑर्बिटल्स की एनर्जी जो होगी थोड़ी हायर हो जाएगी और कुछ की उसमें लो हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें आगे लिखा हुआ ऑक्टाहेड्रल CRYSTAL FIELD. अब देखिए CRYSTAL FIELD का मतलब क्या है, अब देखिए ध्यान रखिएगा, पीछे आपको एक पॉइंट बताया था शायद छूट गया था उस वाले में, वो ये है कि यहाँ पर इस वाली थ्योरी में अगर माना जाए तो जो हमारा मेटल जो हुआ करेगा उसको एज अ क्रिस्टल माना जाएगा, उसको कभी कभी क्रिस्टल के नाम से भी बुलाया जाएगा। मतलब जो हमारा मेटल होगा किसी भी कंपाउंड में उसे क्या कहा जाएगा, क्रिस्टल कहा जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिएगा, इसको हम लोग एक ग्राफ बनाएंगे छोटा सा, ग्राफ की वजह से उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। समझ में आपको बात है। सो स्टूडेंट देखिए अगर मान लीजिए बात कर लेते हैं, हम यहाँ पे एक, एक एक्सेस ड्रॉ कर दे रहे हैं छोटी सी है, ये एक्सेस हमारी रहा करेगी एनर्जी की, इस वाले एक्सेस पे हम लोग डिनोट करेंगे एनर्जी को, ठीक है। अच्छा आगे इसको, इसके आगे हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर है, देखिए बहुत बेसिक चीज समझने की कोशिश कीजिएगा। सो स्टूडेंट सपोज कीजिए हमारे पास हमारा मेटल है और ये अपनी ग्राउंड स्टेट में, अब देखिए ग्राउंड स्टेट में क्या हुआ, हमने आपको बता रखा है कि डी ऑर्बिटल्स जो हुआ करेंगे आपस में कैसे हुआ करेंगे, डीजनरेट हुआ, हुआ करेंगे। अब देखिए डीजनरेट हम के मतलब बता रखा है कि उनकी एनर्जी आपस में सिमिलर होगी। अब देखिए आप जानते हैं कि डी ऑर्बिटल्स कितने हुआ करते हैं, पाँच हैं, चलिए हम पाँचों का यहाँ पे ड्रॉ कर दे रहे हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, और ये पांच लाइन जो है वो क्या डिपेंड कर रही है, हमारे मेटल के पांच डी ऑर्बिटल को डिपेंड कर रही हैं। अब देखिए हम लोग बात करें ग्राउंड स्टेट के बारे में, तो ग्राउंड स्टेट में क्या होगा, एनर्जी जो होगी वो लो रहा करेगी। देखिए हमने आपको यहाँ पे दिखा भी रखा है कि एनर्जी कैसी रहेगी, यहाँ पे देखिए हाईएस्ट पॉइंट है, इसका कैसा है, लोएस्ट पॉइंट है। अब देखिए थोड़ा कंफ्यूजन यहाँ पे क्रिएट होता है करके। अब अगर मान यहाँ पे इसमें कंपेरिजन करें, इस ग्राफ के अकॉर्डिंग कंपेरिजन करें तो देखिए ये वाला जब से टॉप मोस्ट ऑर्बिटल जो है उसका एनर्जी लेवल यहाँ पर आएगा और फिर लोएस्ट वाले का एनर्जी लेवल यहाँ पर आएगा। देखिए आप ध्यान से देखिए यहाँ पे छोटा सा कोई गैप दिखाई देगा, लेकिन ध्यान रखिएगा इस गैप का मतलब है बिल्कुल नहीं है कि नीचे वाले एनर्जी कम है ऊपर वाले एनर्जी ज़्यादा है। देखिए हमने आपको बता रखा है ग्राउंड स्टेट में डी ऑर्बिटल्स कैसे हुआ करते हैं, डीजनरेटेड हुआ करते हैं। तो यहाँ पर इसे फिर रिप्रेजेंट करने का तरीका आप इनको एक तरह से ट्रीट कर सकते हैं, इसलिए हमने आपको यहाँ पे देखिए ब्रैकेट बनाया जाता है ताकि ये समझ आ सके ये पांचों ऑर्बिटल्स एनर्जी का आपस में कैसी है, बिल्कुल बराबर रहा करेगी। समझ में आपको बात है, तो इस चीज़ बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं, कोई भी इसमें जरूरत नहीं है। अब देखिए हमारा ये तो मेटल रहा, तो हम लोग को कॉम्प्लेक्स कैसे बनाना, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स बनाना। तो जाहिर सी बात ligand जो होंगे वो इसको अप्रोच कैसे करेंगे, ऑक्टाहेड्रल तो अप्रोच करेंगे जाकर के। अब देखिए हम लोग इसको ड्रॉ किस प्रकार से कर सकते हैं, आप समझिए की कोशिश कीजिएगा इस चीज़ में। देखिए लेट कर लीजिए हमारे ये छह ligand जो है वो कोई इस प्रकार से अप्रोच कर रही है। पहला ligand है, ये नेक्स्ट, एक तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा। आप जानते हैं ये वाले ligands जो हुआ करते हैं ये एक प्लेन में लाई करते हैं, बाकी एक प्लेन के ऊपर होता है और एक प्लेन के इसमें नीचे हुआ करता है। अब यहाँ पर सपोज कर लीजिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक एक्सिस ड्रॉ कर दे रहे हैं छोटा सा, यहाँ पर देखिए आपको समय थोड़ा आसान रहेगा इस वाले में। देखिए लेट कर लीजिए ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये कौन सा, ये हमारा जेड एक्सिस है। सब मेरी को बात है। अब देखिए अगर मान लीजिए बात कर लेते हैं हम लोग इस वाले ligand के बारे में, ये जो हमारा ligand जो बना हुआ है, अब अगर ये ligand जो है मेटल को इस डायरेक्शन से अप्रोच कर रहा है, इसका मतलब क्या ये जेड एक्सिस के अलॉन्ग आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब सपोज कर लीजिए आप लोग जानते हैं कि हमारे पास डी ऑर्बिटल जो हुआ करते हैं पाँच जो हुआ करते हैं, उनमें क्या हुआ करता है, एक डी एक्स वाई होता है, एक डी वाई जेड होता है, एक डी जेड एक्स होता है, एक डी एक्स स्क्वायर होता है माइनस वाई स्क्वायर और एक डी जेड स्क्वायर हुआ करता है। अब देखिए अगर मान लीजिए बात कर लेते हैं इन तीन के बारे में, हमारे पास ये टॉप के तीन लिखे हुए हैं, ये क्या हुआ करता है, आप लोग आप लोग अगर इनका स्ट्रक्चर याद होगा, ये एक्सिस के बीच में लाया किया करता है। अगर मान लीजिए सपोज कर लीजिए हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो ये इनके बीच में लाया किया करते हैं, कुछ इस प्रकार से लाया किया करते थे। अब अगर मान लीजिए बीच में लाया कर रहे हैं तो इनको बोला जाता है इंटर एक्सिस ऑर्बिटल्स। तो मेरी बात है, ऐसे डी ऑर्बिटल्स जो कि एक्सिस के बीच में लाया करते हैं उन्हें बोला जाता है इंटर एक्सिस ऑर्बिटल्स। समझ मेरी बात है। अच्छा अगर मान लीजिए बात करें तो इन दोनों के बारे में इनका स्ट्रक्चर बहुत अच्छे से होना चाहिए। अगर मान लीजिए बात करते हैं इस वाले ऑर्बिटल के बारे में, X square minus Y square के बारे में, तो वो क्या होगा, अगर मान लीजिए ये एक्स है ये वाई है, तो ये दोनों के दोनों लोब्स जो होंगे इसके वो क्या होंगे, एक्स एक्सिस के और वाई एक्सिस के अलॉन्ग ही लाई करेंगे जा करके। तो इसी वजह से इन दोनों को क्या बोला जाता है, एक्सियल ऑर्बिटल्स, और इन दोनों को बोला जाता है इंटर एक्सिस ऑर्बिटल्स। बाकी जो तीन बचे हुए इस वाले में। तो मेरी एक बात है। अब देखिए ये वाला ligand जो है वो मेटल को इस डायरेक्शन से अप्रोच कर रहा है, इसका मतलब है जेड एक्सिस से अप्रोच कर रहा है करके, तो यानी हमारा यहाँ पर जो ये जेड एक्सिस वाला ऑर्बिटल जो हुआ करता है इसका शेप कुछ ऐसा हुआ करता था इस वाले में जेड स्क्वायर वाला जो है, यानी यहाँ पर इसमें रिपल्सन काफी ज्यादा लगेगा। आप जानते हैं कि ऑर्बिटल का मतलब क्या हुआ करता है, ऑर्बिटल एक ऐसा रीजन होता है, एक ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स के पाए जाने की संभावना अधिक हुआ करती है। इसका मतलब अगर मान लीजिए कोई ligand जो है वो यहाँ पे इधर साइड अटैक करेगा जा करके, तो ligand के पास भी इलेक्ट्रॉन्स पेयर है और यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन पेयर्स, तो क्या होगा इसमें रिपल्सन ज्यादा लगेगा करके। इसका मतलब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हमारे पास ligand जो होगा जैसे इसको अप्रोच करेगा, यानी जेड एक्सिस के अलोंग जो हमारा ऑर्बिटल जो होगा उस पर हमारा रिपल्सन कैसा लगेगा, मैक्सिमम लगेगा। समझ मेरी बात है। और सेम केस क्या होगा इनके साथ भी होगा जाकर के। आप देखिए प्लेन के हम लोग बारे में बात कर रहे हैं तो प्लेन में देखिए अगर लेट कर लीजिए हमारा ये वाला ligand जो ये एक्स एक्सिस के अलोंग है, ये वाला वाई के अलोंग है, तो सेम केस यहाँ पर भी होगा कि नहीं होगा। हमने क्या बताया आपको, ये हमारा ये D X square minus Y square वाला है, ये D X square minus Y square. अब अगर मान लीजिए ligand यहाँ से अप्रोच कर रहा है, यहाँ पर देखिए आपको समझ में आ रहा है इसी में आराम से कि ligand यहाँ से अप्रोच कर रहा है, इसका मतलब एक्स एक्सिस के अलोंग है, और ये वाला अप्रोच कर रहा है इसका मतलब वाई एक्सिस के अलोंग है, यानी जो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर वाले ligand जो होंगे इन पर भी काफी ज्यादा इसमें रिपल्सन लगेगा जा करके। किस ये अप्लाई किस पर करेंगे, जो हमारे ऑर्बिटल हुआ करेंगे डी वाले। समझ में एक बात है। यानी कुल मिलाकर हमने क्या समझने की कोशिश करी है, जो हमारे एक्सियल ऑर्बिटल्स जो होंगे कौन कौन से, D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर पे मैक्सिमम रिपल्शन लगेगा। समझ में आ रही बात है? और ऐसा हो क्यों रहा है? क्योंकि ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर ही ऐसा हुआ करता है। आप समझ लीजिए यहाँ पर कि ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग क्या है, उसके दो एक्सिस जो है वो तो जेड एक्सिस के अलावा यहाँ पे लाई कर रहा है करके, और बाकी जो प्लेन वाले जो है वो डायगनली प्लेस्ड हुआ करते हैं। इस वजह से क्या होगा, वो एक उसमें एक्स एक्सिस के अलॉन्ग होगा, अगला कौन सा होगा, वाई एक्सिस के अलॉन्ग होगा। समझ में आ रही बात है? अच्छा, अगर मान लीजिए बात करें तो बाकी बचे हुए तीन ऑर्बिटल्स के बारे में है, क्योंकि बाकी बचे हुए तीन ऑर्बिटल्स क्या होंगे, वो एक्सिस के बीच में लाया कर रहे होंगे, कहीं यहाँ, यहाँ पर लाई कर रहे होंगे, लेकिन वहाँ पर तो ligand उसमें अप्रोच ही नहीं कर रहा है। इसका मतलब वहाँ पर रिपल्शन बिल्कुल कम लगेगा, वहाँ पर रिपल्शन लगने को इसमें चांस ही नहीं होगा। समझ में आ रही बात है? कुल मिला के आप अगर मान लीजिए बात कर लेते हैं, इन पांचों में थोड़ा कंपेरिजन किया जाए, पांचों में अगर बात करें, पांच में से कि हमारे पास जो दो ऑर्बिटल जो बचे हुए जो कि एक्सियल ऑर्बिटल्स जो हैं उन पे मैक्सिमम रिपल्शन रहेगा, क्योंकि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की अगर हमारे बात कर लेते हैं वहाँ पर तो उसमें ligand उस प्रकार से अप्रोच करेगा। समझ में आ रही बात है? और बाकी जो बचे हुए हमारे पास ऑर्बिटल्स जो हुआ करते हैं, जो यानी कि जो इंटर एक्सिस ऑर्बिटल्स जो हुआ करते हैं, उनमें क्या रहेगी ये चीज़, उनमें ऐसा नहीं पाया जाएगा, उनमें रिपल्सन कंपेरेटिवली थोड़ा सा कम लगेगा करेगा। तो यहाँ पर हमारा इसमें कंक्लूजन क्या निकलेगा, जिन एक्सिस पे, जिन ऑर्बिटल्स पे हमारा रिपल्सन मैक्सिमम लगेगा उनकी एनर्जी हाई हो जाएगी, नहीं हो जाएगी, और जिन पर रिपल्सन मिनिमम लगेगा उनकी एनर्जी लो हो जाएगी। सो बच्चों देखिए, अभी तक हमारे पांचों के पांचों डी ऑर्बिटल्स जो है ये ग्राउंड स्टेट में कैसे हैं आपस में डी रहा करेंगे। अब देखिए इनको ligand जो है वो धीरे धीरे उसमें अप्रोच कर रहे हैं bonding के लिए। अब जैसे अप्रोच करेंगे तो क्या होगा, इन पांचों ऑर्बिटल्स की एनर्जी हाई हो जाएगी, नहीं जाएगी, क्यों, रिपल्सन की वजह से। अच्छा आप ध्यान रखिएगा, अगर मान लीजिए बात करें तो हम लोग इनिशियल लेवल पे, मतलब जैसे मान लीजिए हमारा एटम बिल्कुल ग्राउंड स्टेट पर रखा हुआ है और अभी उस पर ligands ने अप्रोच करना स्टार्ट हुआ है, तो एनर्जी में राइज तो होगा, लेकिन एनर्जी में राइज को इस प्रकार से होगा कि पांचों के पांचों ऑर्बिटल्स की एनर्जी एक साथ में बढ़ेगी जा करके। कहने का मतलब क्या है, पांचों पर रिपल्सन जो है वो इक्वल रहेगा। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर को ऐसा बन जाएगा इस वाले में कि ये पांच हमारे ऑर्बिटल्स जो है इनकी एनर्जी तो हाई हो जाएगी। देखिए अगर मान लीजिए बात करते हैं यहाँ से आने में एनर्जी हाई हुई कि नहीं हुई है, लेकिन इनकी डीजनरेसी में कोई भी ब्रेक नहीं आया, क्योंकि अभी तक bonding यहाँ पे शुरू नहीं हुई, सिर्फ यहाँ पे ligand जो है इसमें अप्रोच कर रहे हैं। समझ मेरी बात है। अच्छा अगर मान लीजिए अब ligand को ज़्यादा ही पास में आ जाएंगे तब यहाँ पर डीजनरेसी में क्या हो जाएगा, ब्रेक आ जाएगा। और डीजनरेसी किस प्रकार से ब्रेक होगा हमने आपको बताया भी है कि जो अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने डिस्कस किया इसके बारे में कि जो एक्सिस जो है वो एक्सिस जो हमारा ऑर्बिटल एक्सिस के अलोंग लाई करेंगे, यानी कि D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर जो है उन पर मैक्सिमम रिपल्सन लगेगा, तो इसी वजह से उनकी एनर्जी हाई हो जाएगी। और बाकी जो हमारे इंटर एक्सिस ऑर्बिटल्स जो हुआ करते हैं उनमें एनर्जी कम रहेगी, उनकी उनमें रिपल्सन कम रहेगा, तो उनकी एनर्जी क्या हो जाएगी, लो हो जाएगी। चलिए इनको ड्रॉ कर लेते हैं। और देखिए डीएनए कैसे ब्रेक होगी, इनमें से दो ऑर्बिटल्स हमारे पास जो है D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर की एनर्जी क्या हो जाएगी, हाई। ये हमारा रहा D X square minus Y square और अगला वाला कौन सा डी जेड स्क्वायर, और बाकी जो बचे हुए तीन जो इनकी एनर्जी क्या हो जाएगी, लो हो जाएगी। तो ये हमारे बाकी बचे हुए तीन है, ये हमारा डी एक्स वाई है, ये डी वाई जेड है और ये डी जेड एक्स है। तो ये इसको ड्रॉ करने का तरीका हो गया। समझ में आपको बात है? तो ये कुल मिला के बहुत सिंपल तरीका है। आप, आप अगर इसको थोड़ा सा कॉमन से लगाने की कोशिश करेंगे इसको आसानी समझ में आ जाएगा इसमें। समझ में आ रही बात है? तो हम आपको दोबारा रिपीट कर देते हैं। यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग शुरू करते हैं, लेट कर लिया हमारा ये ए फेज है, ये बी है और ये लास्ट वाला क्या हो जाएगा, सी फेज है। इसका तुम्हें थोड़ा और आसान रहेगा इस वाले। तो देखिए हमारा ये ए वाला और उसमें ए वाले केस में क्या हो रहा है, हमारा मेटल जो है वो नॉर्मल ग्राउंड स्टेट में है, तो उसमें क्या रहेगा, सारे के सारे डी ऑर्बिटल्स आपस में कैसे रहेंगे, डीजनरेटेड रहेंगे। समझने के बाद उनकी एनर्जी भी काफ़ी लो रहेगी। अब जैसे जैसे इसको लिगेंड्स ने अप्रोच करना स्टार्ट किया, लिगेंड्स को अटैक करना स्टार्ट करेंगे, बी वाले केस में क्या हो जाएगा, सारे के सारे ऑर्बिटल्स की एनर्जी एक साथ में बढ़ेगी जा करके, लेकिन डीजनरेसी ब्रेक नहीं होगी। डीजनरेसी का मतलब क्या है, अगर आप लेट कर लीजिए यहाँ पे ग्राउंड स्टेट में सारे के सारे ऑर्बिटल्स की एनर्जी जो है फाइव जूल थी और सारे के सारे सारे के ऑर्बिटल्स की रहेगी उसमें फाइव जूल ही रहेगी। अगर आगे बढ़ने पर मतलब बी वाले केस में क्या हो जाएगा, अगर मान लीजिए सपोज टेन जूल हो गई है तो इस वाले में क्या होगा, ये सबकी टेन जूल रहेगी। समझ में बात है, कहने का मतलब सब ऑर्बिटल्स की एनर्जी आपस में कैसी रहेगी, सिमिलर रहेगी और डीजनरेसी में कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन उसके आगे देखिए थर्ड स्टेप हमारा सी वाला जो है, जब उसमें लिगेंड्स ने अप्रोच करना स्टार्ट कर दी, लिगेंड्स उसमें अटैक करना शुरू कर देंगे, उस वाले केस में क्या होगा, जो हमारे एक्सियल बॉन्ड्स होंगे उनमें रिपल्सन को ज़्यादा लगेगा, रिपल्सन ज़्यादा लगने की वजह से क्या उनकी एनर्जी हाई हो जाएगी। तो देखिए वो एनर्जी हमने उनको हाई दिखा दिया ये वाले केस में, और ऐसे ऑर्बिटल जो कि इंटर एक्सेस वाले जो होते हैं उनकी एनर्जी क्या हो जाएगी, लो हो जाएगी। समझ में के बाद तो हमने आपको एक ग्राफ बना के दिखा दिया है। अच्छा देखिए अगर मान लीजिए बात कर लेते हैं इनके नोट कर, इनको यहाँ पे नोट करने का तरीका हुआ करता है, ऐसे ऑर्बिटल जिनकी एनर्जी लो रह जाती है, जो ऑर्बिटल ये तीन जो इनकी एनर्जी लो रह गई है, इन्हें कहा जाता है टी टू जी ऑर्बिटल्स। समझ में बात है, देखिए इसको लिखने का तरीका देख लीजिए, टी हमारा जो है वो ऐसे नॉर्मल में रहेगा और ये कैसा सबस्क्रिप्ट में रहेंगे दोनों को दोनों चीज़ें, ठीक है। अच्छा अगर मान लीजिए बात कर लेते हैं इन्वर्टेड ऑर्बिटल्स के बारे में, इन्हें बोला जाता है ई जी ऑर्बिटल्स। समझ में आ रही है बात है, यानी फिर वही चीज़ है, ई स्मॉल रहेगा और जी कैसा रहेगा इसमें सबस्क्रिप्ट में हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात यहाँ बन के आती है करके यहाँ पर देखिए ये जो दोनों ऑर्बिटल्स के बीच में जो एनर्जी का डिफरेंस बना जाया करके है, एनर्जी का डिफरेंस जो बना है इसको रिप्रेजेंट किया जाता है डेल्टा ओ से है। अब देखिए डेल्टा ओ जो यहाँ पर हुआ करता है इसको शॉर्ट में बोला जाता है सी एफ एस ई, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सी एफ एस ई का मतलब यहाँ पर क्या हुआ करता है, crystal field splitting energy for octahedral complex. देखिए यहाँ पे सबस्क्रिप्ट में यहाँ पे जो ओ लगा हुआ है इसका मतलब क्या हुआ करता है, ये जो हमारे पास एनर्जी का डिफरेंस जो आया है वो कितना रहेगा ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए। दूसरी बात कई कबार यहाँ पर ये हमारा डेल्टा ओ जो है इसको कभी कभी बेरी सेंटर भी कहा जाता है। अब देखिए इसकी ज़रूरत क्या है, अगर मान लीजिए इसको हम लोग डिवाइड करने की कोशिश करते हैं, देखिए हमारे पास ये पांच ऑर्बिटल्स जो हैं ये मतलब इनमें क्या होगा, दो की एनर्जी हाई हो गई और बाकी तीन की क्या हो गई, लो हो गई है। तो देखिए ये जो दो ऑर्बिटल्स जो हैं ये एनर्जी शेयर करेंगे three by five times delta O, और ये जो बाकी बचे हुए जो है वो यहाँ पे शेयर करेंगे two by five times delta O. अब देखिए कभी कभार क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है कि जब ऊपर ऑर्बिटल्स दो हैं तो ये थ्री बाई फाइव क्यों ले जा रहे हैं, बहुत छोटी सी बात है क्योंकि दो ऑर्बिटल्स भले ही लेकिन ये एनर्जी काफ़ी ज़्यादा गेन कर चुके हैं, तो एनर्जी गेन कर चुके हैं इस वजह से क्या होगा, ये डेल्टा ओ से भी काफ़ी ज़्यादा एनर्जी ऐसे ले जाएंगे और इनकी एनर्जी लो है नीचे वाले ऑर्बिटल्स की जो है, इसी वजह से एनर्जी भी यहाँ पर इसमें लो रहेगी, तो ये two point five times delta O को गेन कर लेंगे। हमें आपको आता है तो यहाँ पर ये देखिए हमने आपको ग्राफ के समझाने की कोशिश की है कि जो डी ऑर्बिटल्स जो हुआ करते हैं वो किस प्रकार से उनका स्प्लिटिंग हुआ होती है उनमें उनकी डिजेनरेसी कैसे ब्रेक हुआ करती है जब उसमें लिगेंड्स उनको अप्रोच किया करते हैं, ठीक है। तो ये हमने आपको बताया कि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स जो हुआ करते हैं उनका फॉर्मेशन कैसे एक्सप्लेन किया जा सकता है CRYSTAL FIELD THEORY की मदद से। समझ में आ रही बात है। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर जो हमारा होगा उसमें हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रॉन्स के फिलिंग के बारे में और साथ में हम लोग पढ़ेंगे कि जो हमारा टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स जो होता है उसको किस प्रकार से समझा जा सकता है। तब तक के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching my video.